आज का पंच्यंग आज का दिशाशूल पश्यम की तरफ रहेगा तो फिलहाल पश्यम की ओर यात्र टाल दें तो आज का महा उपाय है आज के दिन घर के मुखे द्वार पर शुद्ध घी का दो मुखवाला दीपक जलाएं आर्थिक समस्यें दूर होंगी तो चलिए फ्रेंड से बात करते हैं राशी फल की राशी फल में सबसे पहली राशी है मेश यानि एरेस्ट मेश राशी वालो किसी व्यक्ती के साथ बढ़ती हुई मित्रता आपको नुक्सान पहुँचा सकती है नौक्री में ट्रांसफर, संबंदी, गद्विधियां अभी रुकी रहेंगी पती-पत्नी के बीच किसी घलत फहमी को लेकर तनाव रहेगा सेहत की बात करें तो कमर दर्द और जकणन महसुस होगी व्रेश राशी वालो आज का दिन मिला जोला रहेगा उदार के लेंदेन से बचें अपने काम को अधिक लोगों तक पहुंचाने के लिए मार्केटिंग में बदलाव लाना आवशक होगा पार्टनर के प्रती निष्ठा और प्रेम बढ़ता हुआ नजर आएगा मितुन राशी वालो आज आपका मन उदास रहे सकता है सिंग राशी वालो आज दिन शुब फल दायक रहेगा आर्थिक मामलों में सुधार आएगा किसी पुराने मित्र से मुलाकात हो सकती है जिससे मन प्रसन रहेगा कन्या राशी वालो आपका दामपत जीवन अच्छा रहेगा परिवार में बड़ों से प्यार मिलेगा किसी खास व्यक्ति से बिजनिस के बारे में बातशीत हो सकती है पुराने मित्रों से मुलाकात करके पुरानी यादे ताजा होंगी तुला राशी वालो आज आर्थिक रूप से दिन अच्छा रहेगा रुका हुआ धन आपको मिल सकता है व्यापार में साज़दारी से लाब होगा बच्चे सोशल मीडिया में ज्यादा समय बिताएंगे व्रश्षिक राशी वालो आज कोई धार्मे की यात्रा से संबंधित योजना बन सकती है अपनी घर के मामलों को आपस में ही निप्टाएं नकारत्मक लोगों से दूरी बना कर रखें पारेवारिक जीवन सुख में रहेगा धनूराशी वालो आज आपका दिन ठीक ठाक रहेगा आर्थिक रूप से दिन अच्छा रहेगा करक्षेतर में अधिकारियों का सहयोग मिलेगा आप नए काम की प्लानिंग कर सकते हैं मकराशी वालो अगर किसी बिजनिस की शुरुआत करने की सोच रहे हैं तो आज से ही शुरू करें सफलता कदम चुमे की आज घर पर मेहमान आ सकते हैं जो खुश खबरी लेकर घर में दस्तक देंगे धनलाब होने के भी योग बन रही हैं स्वास्ते बेहेतर रहेगा कुम राशी वालो आज आपको कारोबार में धनलाब होगा परिवार के साथ मेल जोल बढ़ेगा बेहन के साथ काफी समय से चले आ रहे विवाद समाप्त होंगे आपका जीवन साथ ही आपकी किसी इच्छा को पूरी कर सकता है मीन राशी वालो आज आपका कोई मित्र आपके लिए परेशानी खड़ी कर सकता है कारिक्षेत्र में भी दुश्मन आपकी खिलाब कोई साजिश रच सकते हैं सतरक रहें दोस्तों की बातों में आने के बजाए खुद पर यकीन करेंगे तो लाब होगा किसी पर हद से ज़्यादा विश्वास करना आपको मेहंगा पड़ सकता है इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकोन दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं धन्यवाद